नमस्कार दोस्तों, नमस्ते इंग्लिश में फिर से आपका एक बार स्वागत है। हमेशा की तरह आज मैं फिर आपके लिए एक नया सेशन लेके आया हूँ और यह सेशन आपको अंग्रेजी बोलने और लिखने में काफ़ी लाभदायक साबित होगा। आइए इसके पहले आज के सेशन की शुरुआत करें। मैं आपको एक जानकारी दे दूँ, जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा है, यदि आप अंग्रेजी बोलना चाहते हो, फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हो तो देर ना करें, आज ही प्ले स्टोर से नमस्ते इंग्लिश ऐप डाउनलोड कीजिए और अनलिमिटेड अकाउंट ज्वाइन कीजिए। अनलिमिटेड अकाउंट ज्वाइन करने से आप यहाँ बिना किसी की मदद से फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना सीख सकते हैं। तो चले आज के सेशन की ओर।
आज के लेसन में हम कुछ हिंदी मुहावरों का अंग्रेजी में अर्थ जानेंगे। ये मुहावरे हम अपने हिंदी के बोलचाल की भाषा में अक्सर करते हैं। हम देखेंगे कि इन मुहावरों को अंग्रेजी में कैसे बोला जाता है, ताकि जब हम अपने बातचीत में में इनका इस्तेमाल करना चाहें तो हम इसे कैसे आसानी से कर सकते हैं। आइए देखते हैं आज का पहला मुहावरा। आज का पहला मुहावरा है, यदि हिंदी में अक्सर हम बोलते हैं पहले अपना देखो तब दूसरों को बोलो, तो इसको अंग्रेजी में आप बोलेंगे माइंड योर ओन बिजनेस। अगर आपको किसी को बोलना है कि पहले आप अपना देखो तब आप दूसरों को बोलो, यानी दूसरों को के कमी ढूंढो, तो इसको आप अंग्रेजी में बोल सकते हैं first mind your own business. Hindi में अक्सर हम कहते हैं कि रंगे हाथ पकड़ लिया। अगर किसी को आप पकड़, किसी कुछ गलत काम करते समय पकड़ लेते हो तो आप उसको बोलते हैं रंगों हाथ पकड़ लेना, तो इसको अंग्रेजी में आप कहेंगे red handed. He caught red handed, वह रंगे हाथ पकड़ा लिया गया। अगला मुहावरा देखते हैं। अगला मुहावरा हिंदी में अक्सर हम बोलते हैं किसी की रोजी रोटी छीनना। किसी के लिए अगर आमदनी या नौकरी चले जाए तो उसको हम बोलते हैं कि किसी की रोटी रोजी रोटी छीन गई, तो इसको हम बोल सकते हैं to take bread out of someone's mouth, यानी किसी के मुंह से किसी के रोजी रोटी छीन ली गई है। एक मुहावरा है अंग्रेजी में, हिंदी में, जिसका हम काफ़ी अपनी बोलचाल की भाषा में करते हैं, जैसे बोलते हैं खून के आंसू।
सो, इसको अंग्रेजी में बोलते हैं the story made me heart bleed. मतलब उसकी उसकी कहानी इतनी दर्दनाक थी कि मेरा दिल दहल गया। तो उसको अंग्रेजी में बोलते हैं the story made me heart bleed. अगला मुहावरा है हड्डियों का ढांचा। हड्डियों का ढांचा को अंग्रेजी में हम कहते हैं Bag of bones. तो अगर हम बोलते हैं कोई बिल्कुल पतला दुबला है तो हम बोलते हैं वो कुछ नहीं, हड्डियों का ढांचा है, तो हम उसको सिंपल बोल सकते हैं Bag of bones. हिंदी में अक्सर हम बोलते हैं चोर बाजार, यह सामान चोर बाजार से ख़रीदा गया। तो चोर बाजार से ख़रीदा गया सामान को हम अंग्रेजी में बोल सकते हैं Grey market. यह सामान Grey market से लिया गया यानी या चोर बाजार से लिया गया। तो आपने देखा कि इन मुहावरों का हम अंग्रेजी में इस्तेमाल करके अपनी स्पोकन को और चार चांद लगा सकते हैं। इस तरह के अन्य टिप्स को जानने के लिए आज ही नमस्ते इंग्लिश ऐप डाउनलोड करें और अनलिमिटेड अकाउंट ज्वाइन करें। नमस्कार।